ये तब तक नहीं समझता था जब तक मैं फादर नहीं बना मेरी जिन्दगी में दो बहुत प्यारे बच्चे एक बेटा है और एक बीटिया है बेटा बड़ा है जब वो हुआ तो मेरे को समझ आया आप पिता बनना क्या होता है मुझे लगता है उसके बाद हमारे जीवन का हर निड़न उसके हिसाब से हुआ यहां जाने से वो रोता है वहां नहीं जाएंगे वहां जाने से वो हसता है तो वहां जाएंगे उसको इस तरीके की पिक्चरे पसंदे तो ऐसी पिक्चरे जाएंगे उसको मौल में जाना पसंद है तो मौल में जाएंगे उसके लिए घुड़ा बनेंगे वो पीट पे घुड़ा बनके चड़ेगा हमारे कपड़ों पे सूसू करेगा वो बुलेगा मैं ये खाऊंगा तो उसको खिलाएंगे अपनी कोई जरुरत पूरी हो नहों अपनी इक्षा अधूरी रह जाए लेकिन उसकी जो इक्षा होई वो पूरी करेंगे और मैं ही नहीं मुझे लगता है दुनिया का हर माबाप अपनी सामर्थ में अपने बच्चे की हर इक्षा पूरी करता है फिर बच्चे ऐसा क्यों करते हैं एक दिन जब वो बड़े हो जाते हैं तो वो अलग घर बसाने की क्यों सोच लेते हैं चलिए अलग घर बसा भी लिया वो डिस्कनेक्ट होने की क्यों सोच लेते हैं कोई पत्नी अपने पती के कहने पर कोई पती अपनी पत्नी के कहने पर अपने माबाप को क्यों छोड़ देता है, जिसने पैदा किया, इतना बड़ा किया, एक के दुख उठाया, हर सुखी उनसे जुड़ा था, सच कहूं तो संतान होने के बाद माता पिता के जीवानी नहीं रह जाता, संतान हसता है तो वो हसते हैं, और संतान रोती है तो वो रो हुए थे, उनका युवा बेटा जो की कहीं नहीं नहीं जॉब पर लगा था, वो अपनी टेबल पर काम कर रहा था, अचानक छत में कुछ खड़ खड़ाने की आवाज आई, पिता ने उससे का बेटा, छत में कुछ आवाज आ रही है, देखो कुछ गलत ना हो जाए, बेटा बहुत चोरिया हो रही है, आस पर थोड़ा सा देख लो, बेटा ने का, पिता जी, कोई बिल्ली होगी, कोई चुहा हो गया, हवा से कुछ समान लुड़क गया होगा, आप सो जाईए, पांच मिनद बाद फिर जोर की आवाज होई, पिता उड़ गया, पिता ने का, बेटा देख लेता तो अच्छा होता है, कुछ हो ना जाए, और बच्चा जोर से भड़क के कहता है, आपको तो नींद आती नहीं है, आपको क्या है, दिन बर आप सोते रहते हो, आपको कोई काम है नहीं, मुझे तो काम करने दो, अरे जो होगा, मैं देख लूगा, आप चुप चुप सोने क्यों नहीं जाते है, इतना परिशान क्यों कर रहे हो, पिता की आखे गेली हो गए, नम हो गई आखे है, पिता चुप रहे है, और कुछ मिनडवाद हो कहते हैं बच्चे से, बेटा, तुने बच्पन में मुझसे हजार परश्न किये, लाख परश्न किय आसमान नीला क्यों होता है, बारिश कैसे होती है, सूरज कैसे उगता है, चंदा मामा में कौन रहता है, गाड़ी कैसे चलती है, पतं कैसे उड़ती है, बेटा मैं तेरे हर प्रश्न का जवाब देता रहा, कभी नहीं जानता था तो जुट मुट का देता रहा, कभी कहीं से पूछ के देता रहा एक संतान के लिए माता पिता अपना हर सुख दाओ पे लगा देते हैं वई संतान बाद में generation gap का नाम देदेती वही संतान बाद में कहती है हमारे विचार मेल नहीं खाते है विश्वास घात है यह गलत है यह जितना आपकी सामर्थ हो उतना आपको करना जाए मैं यह नहीं कहता कि आप स्रवन कुमार बन जाए और कांधे पर उठा कर लेके जाएं लेकिन जितनी आपकी सामर्थ हो उतना आपका दाइत वो बनता है और आपके माता पिता मौडन नहीं है तो संकोच मत करिये वो मौडन इसलिए नहीं के हैं क्योंकि वो उतने सम्रिद नहीं थे उनके पास वो लगजरीज नहीं थी उनको इंगलिश बोलना नहीं आता तो शर्म मत करिये क्योंकि उस समय English Medium School नहीं थे और थे भी तो उनकी छमता नहीं थी छमता होती तो क्यों भला वो हलके रहते लेकिन आप ये तो सोचो कि उन्होंने आपके लिए क्या किया उन्होंने ये तो सोच किया कि आपको इत्ता समर्थिवान बना दिया अब आपका क्या दाइत्वे छोड़ के चले जाएं अब आपका क्या दाइत्वे बुढ़ापे में जब उनको किसी के साथ की सबसे ज़्यादा जुरूरत है अरे किसी जॉब की वज़े से असाइनमेंट्स की वज़े से पास न रह पाएं तो हर दिन एक फोन तो कर सकते हैं हर कुछ महिने में मिलने तो आ सकते हैं सारी वैवस्थाएं तो जुटा के दे सकते हैं कि किसी किसम की कोई तकलीफ न हो जाए बागबान पिक्चर आपने देखी होगी उसे उसमें आज भी हमिताब बचन का एक सीन याद आता है जब चश्मा बनाने के लिए उनका बेटा कहता है अभी पैसे नहीं है काम चला लो और छोटा सा बच्चा पैसे लाके देता है कि पापा पहले दादा जी पहले चश्मे बनवा लो आपके पास अपनी लगजरी के लिए पैसा है अपनी गाड़ी बदलने के लिए पैसा है अपना बंगला बदलने के लिए पैसा है नए इंटीरियर कराने के लिए पैसा है मौल जाने के लिए पैसा है लेकिन माब आपकी सेवा करने के लिए ना तो आपके पास पैसा है ना तो आपके पास वक्त है सिर्फ एक प्रश्ण है यदि आपकी संतान ने ऐसा किया तो आप क्या करेंगे यदि आपकी संतान ने ऐसा किया तो आप क्या करेंगे आप बोलेंगे नहीं मेरी संतान तो करी नहीं सकती लेकिन आपके माबापने भी तो यह नहीं सोचा था था ना कि आप ऐसा करेंगे नहीं तो आपको दूद क्यों पिलाते हैं आपको बड़ा क्यों करते हैं जब एक दिन विश्वास घात लेना था तो आज आप जो कर रहे हैं न वो कल आपके साथ भी हो सकता है सोचिए गणेश जी ने माता पिता के तीन चक्कर लगा लिये थे और उसी से उनका दुनिया का सारा चक्कर हो गया था माता पिता हैं ये भी भाग्य की बात है मैं जादा जानता हूँ मेरे पिता का निधन जब मैं बहुत छोटा था तब हो गया था और जब मैं सामर्थ वान हुआ तो मेरी माता का निधन हो गया मैं सानुबूती के लिए नहीं कह रहा हूँ मैं दुर्भाग शाली मानता हूँ कि आज मैं जहां भी हूँ जिस मुकाम पर भी हूँ जितना सक्छम भी हो मेरे घर में कोई बड़ा नहीं है वो बाटने के लिए और वो कमी खलती है हर पल आज आपके पास है तो ग्रांटेड मत लीजिए आप किसी देश में जॉप कर रहे हो किसी शेहर में जॉप कर रहे हो एक कॉल अपने माबाप को कर सकते है दो मिनट के लिए वाटसेप कम कर देजिए उस दिन पाच मिनट के लिए फेस्बूक मत देखिए कर सकते है अपनी सेलरी का कुछ हिस्सा बिना किसी स्वार्थ के आप अपने माबाप के लिए रिजर्व कर सकते हैं बिल्कुल कर सकते हक है उनका और उनकी सारी जरूरते पूरी हो जाए मैं ये नहीं कहरा कि आप सब कुछ अपना छोड़ के कर दे वो तो संभव नहीं है इस युग में लेकिन जितनी सामर्थ है बिना स्वार्थ के कर सकते हैं आप पूछ के देखिए और यदि आपकी संतान ने ऐसा कर दिया ना साथियों तो याद रखना ये बीच आपका बोया हुआ है याद रखना आप ये बीच किसी और ने ने बोया है हर किसी से मैं कहता हूँ अपने माबाप का बहुत आदर करो क्योंकि आपकी संतान वही करेगी जो आपको करते वे देख रही है आप माबाप का अनादर करो और अपनी संतान से कहो मेरा आदर करना संभव नहीं है आप माबाप के लिए कमजोर खाना खिलाओ माब आपके लिए कमजोर बरतन रखो माब आपके लिए अलग वैवस्ता रखो अपने लिए सुपर डुपर वैवस्ता रखो वो भी संतान देख रही है याद रखना तो बहुत आदर करिए रोज सुबा पैर चुए यदि आप साथ में रहते तो पैर चुके अपने काम पर कुछे लिए हफ्ते में एक दिन दो दिन घंटा दो घंटा वक्त दीजिए बिना बात बैठी हफ्ते में एक आद दिन अपनी मम्य की गोद में सिर रखके बैड जाईए बोलिए मेरे सिर प्याज मालिश कर दो गप मार लिजे जैसा मारतेथ हैं वैसे ही खेल लीजे जैसे बच्पन में खेलते धपते में एक दिन दू घंटे तो बनता है यार, उन्होंने किया है उतना, कर सकते हैं, उनके सुक्स उइधा की व्यवस्था कर सकते हैं, साल में चार ट्रिप अपनी घुमने जाई है, एक ट्रिप उनको भी तो लेके जा सकते हैं, वो धर्म करना चाहें तो धार्मिक जगह पे ले जा सकते हैं कहीं और ले जा सकते हैं कुछ ऐसा कीजिए कि आपके माबाप अपनी प्रार्थना में कहें कि ये भगवान हर जन में मुझे ऐसी संतान देना और आपकी संतान आपको देखकर कहें कि मेरे पापा, मेरी मम्मी मेरे पापा अपने माता पिता का मेरी ममी अपने साथ ससुर का जिस तरीके से आदर सम्मान करती है मैं भी वही करूँ यही तो संसकार है और क्या है संसकार जिसमें आपको पैदा किया जिसमें अपनी पूरी जिंदगी होम कर दी आपके लिए आप उसके नहीं हुए तो फिर आप किसके हुए तो साथियो अब तक जो हुआ सो हुआ कहीं कमी छूटी गोली मारो भूल जाओ आज से शुरू कर सकते हैं यदि अपना जीवन बनाना है तो अपने माता पिता से प्रेम करिए यदि खुद आदर पाना है तो माता पिता का आदर करिए मुझे विश्वास है आज इस वीडियो को देखकर लाखो करोडो लोग एक बार फिर अपने माता पिता के लिए वक्त निकालेंगे और इससे बड़ा उपहार मेरे लिए कुछ ने होगा ये वीडियो मेरे जिंदगी की सबसे किमती वीडियो में से एक है